हेलो फ्रेंड्स, इस टोड़ो में हम लोग कक्चा चौथी हिंदी का पार्ट 6 और द्योगिक तिर्थ कोर्वा का प्रश्ण और अभ्याज देखेंगे और उसके बाद भासा तत्वा और व्याकरण को भी देखेंगे प्रश्ण नमबर पहला है कोर्बा नगर कहां इस्थीत है और क्यों प्रश्ण है इसका उत्तर होगा 36 कड की उत्तर पुर्व में वन एवं वनवासियों से भरा पुरा जीला है कोर्बा इस जीले का मुख्याला है कोर्बा नगर इस नगर में बिजली बनाने का बहुत बड़ा विद्यूत घ्रिय यानि कि पावर हाउस है जो देश में सबसे बड़ा पावर हाउस है इसलिए कोर्बा नगर ट्रशिद है अब देखते हैं प्रशन नमबर दूसरा हमें किन वस्तूओं से उर्जा मिलती है इसका उत्तर है हम खनीज तेल पेट्रोलियम का सोधन करके पेट्रोल डीजल बनाया जाता है प्रशन नमबर चौथा हमारे प्रदेश में चल विद्यूत किस बांध से पैदा की जाती है इसका उत्तर होगा हमारे प्रदेश में चल विद्यूत दर्री बांध तथा मेनी माता बांध जिसका ये नम बांगो बांधहाइ से पैदा कीजाती है प्रांस 5 देखते हैं कोर बा में समांद होने का काम बहुत जादा क्यों है इसका उतर होगा कोरबा में आल्लोमीनियम धातू बनाने का एक बड़ा कारखाना है इसके अलावा कई छोटे छोटे कारखाने भी हैं जो इन बड़े कारखानों की जरुरतों को पूरा करते हैं यहां की खादानों एवं कारखानों के कारण समांड होने का काम बहुत जादा है यह पांशवा का उत्तर था अब प्रस्ट नमबर छटवा देखते हैं हम अपने घरों में बिजली की बचट कैसे कर शकते हैं इसका उत्तर होगा हम अपने घरों में बिजली की बचट निम्न प्रकार्शे कर शकते हैं पहला दिन के समय किड़की खोल कर रखें जिससे रौसनी आये तथा विद्यूत बल्ब की जरूरत ना पड़ें दूसरा कहीं इससे क्या होगा बिजली की आवशक्ता क्या है कम होगी अगर हम खिड़की खोल कर रखें तो बिजली के बल्ब नहीं जलाने पड़ेंगे और बिजली की बचत होगी प्रशन नमबर सात्वा है जब तुम्हारे घर की बिजली बंद हो जाती है तब तुम्हें क्या क्या परेसानिया होती है तो इसको आप लोग खुद से भी लिख सकते हैं तो मैंने अपने अनुसार इसको लिखा है जब हमारे घर की बिजली बंद हो जाती है तो हमें निम्न परिसानिया होती है पहला रात की समय बिजली ना होने पर पढ़ने में समस्या होती है दुसरा पंखे नहीं चल पाते हैं कब नहीं चल पाते हैं जब बिजली नहीं होती है तो जिससे गर्मी लगती है यह था प्रश्ण नंबर साथमा का उत्तर प्रश्ण नंबर आठमा बुपग करने के लिए पे साधन को साधन के पेट्रोलियम एक प्राकृतिक इंधन है, यह प्रकृति के अंदर पाया जाने वाला एक तैलिय द्रौ है, पेट्रोलियम का सोधन करके पेट्रोल डीजल इत्यादी बनाया जाता है, इस प्रकार से जो सब्द दिये हुए हैं, उससे हम जो चीस समझे हैं, उसको यहाँ पे ल ग्रिय कहते हैं देश का सबसे बड़ा विद्यूत ग्रिय कॉर्बा नगर में इस्तीत है, फिर अताप विद्यूत, कोईले को जला कर उसके भाव से विद्यूत बनायी जाती है, जिससे मसीने चलती है, इसे ताप विद्यूत कहते हैं, अगल gewoonاج जल विद्यूत, बान के पा बांगो बांध से जिसका अन्य नाम क्या है? मेनी माता बांध है अब है भासा, तत्व और व्याकरण इसमें प्रशन नमबर पहला है नीचे दिये के सब्दों के अर्थ जानकर इनका वाक्यों में प्रयोग करो पहला है सुरोत सुरोत में सुतह साधन वाक्यों प्रयोग होगा मसीनों को चलाने के लिए उर्जा के कई सुरोतों का उप्योग किया जाता है दुसरे सोधन सोधन में सुतह सुद्ध करना वाक्यों प्रयोग होगा खनीज देल पैट्रोलियम का सोधन करके पैट्रोल डीजल आदी बनाया जाता है बन गई है आज के जमाने में कोई भी बीजली के बिना नहीं रह सकता तो बीजली के एक अनिवारी आवश्रकता बन गई है चोड़ा है खुसाली खुसाली मी सुता है संपन वाग के प्रयोग हमारी राज ने में खुसाली का प्रमूक आधार है और जयोगीक तीर्थ कोरभा जो क्या करती है, हमारे राज ने को एक संपन ने राज ही बनाती है पांचवा नमबर है अतिरिक्ट अतिरिक्त मी सुतह अलावा वाक्य प्रयोग दर्री बांध की अतिरिक्त बांगो बांध से भी जल विद्यूत उत्पन किया जाता है छटवा नमबर परियाप्त परियाप्त मी सुतह काफी वाक्य प्रयोग होगा सभी को परियाप्त भोजन मिलनी चाहिए अब आगे समझो हैं इसको बूक से ही समझते हैं कि यह क्या है कमल भिलाई गया है मनोज भिलाई से आया है इन दोनों वाक्यों को मिला कर एक वाक्य इस तरह से बना सकते हैं कमल भिलाई गया है और मनोज भिलाई से आया है दोनों वाक्यों को जोडने के लिए और सब्द का प्रयोग किया गया है कमल भिलाई गया है सरल वाक्य है कमल भिलाई गया है और मनोज भिलाई से आया है एक संयुक्त वाक्य है क्या है ये संयुक्त वाक्य है तो इस प्रकार से नीचे दिये गए वाक्यों को इसी तरह जोड़ कर नए वाक्य बनाओ यहाँ पर नीचे में वाक्य दिया हुआ है जिनको जोड़ करके हमको नए वाक्य बनाना है को नमबर सुसील खेल रहा है रमीस पढ़ रहा है तो ये क्या है सुसील खेल रहा है एक सरल वाक्य है रमीज पढ़ रहा है अभी क्या है सरल वाक्य है इन दोनों को एक साथ जोडने के लिए किसका उपयोग करेंगे और का और जोडने से दोनों एक वाक्य बन चाएगा उसके बाद ये कैसा वाक्य बनेगा एक शायूकत वाक् सीमा हस्ती है रचना चिड़ती है इसका उत्तर क्या होगा सीमा हस्ती है पूर्ण विराम हड जाएगा और लगेगा और रचना चिड़ती है गहां नमबर वतसल पढ़ने जाएगा नमन मंदिर जाएगा इसका उत्तर होगा वतसल पढ़ने जाएगा और नमन मंदिर जाएगा गण नमबर उसा सो रही है, श्रेता उसके पास बैठी है, जोकि इन वाक्यों का क्या होगा, शैंउप्त वाक्यों होगा, नीचे दिए गए वाक्यों को पढ़ो, कर नमबर हमें पहले बिजली कम मिलती थी कर हमें आज बिजली परियाप्त मिलती है कर नमबर हमें आगे बिजली परियाप्त मिलती रहेगी वाक्य कर बीते समय ने की भूत काल की बात बता रहा है क्योंकि वहां मिलती थी जब इत्थी आता है तो क्या होता है भूत काल में होगा वाक्य ख़व वर्तमान समय की बात बताता है ख़व नमबर वाक्य में क्या हमने पढ़ा हमें आज बिजले की परियापत मिलती है मिलती, लाष्ट में क्या है, ती है, तो क्या हो जाएगा, वर्तमान काल का वाक्य हो जाएगा, वाक के गव, भविश्य की बात बताता है, वाक के गव में क्या लिका है, हमें आगे बिजले, पर्यावत मिलती रहेगी, रहेगी आगया, तो क्या हो जाएगा, भविश्य काल मे यहां पर उत्तर दिये हुए हैं जिनके हमको क्या बनाना है प्रश्ण बनाना है इसका प्रश्ण क्या होगा 36 गड़ की उर्जा नगरी किसे कहते हैं मसीन को चलाने के लिए उर्जा को उप्योग करते हैं तो इसका प्रश्ण कैसे लिख सकते हैं मसीन चलाने के लिए किसका उप्योग किया जाता है गह नमबर कोर्बा का ताव विद्युद्ग्रिय कोईले से चलता है इसका प्रश्ण होगा कोर्बा का ताव विद्युद्ग्रिय किश्य चलता है गहा नमबर उत्तर है, मनुस से या अन्य जीव जंतु भोजन से उर्जा प्रापत करते हैं इसका प्रश्ण हम कैसे बना सकते हैं? प्रश्ण नमबर तीसरे है, अब नीचे दिये वरतमान काल की वाक्यों को भूत काल और भविश्षय काल में बदलो यहां हमने भूत काल, भविश्य काल के बारे में जाना कि किस प्रकार से लिखते हैं चलिए अब इसको बदलते हैं यह जो वाक के हो किस काल में है वरतमान काल में है इसको किस काल में बदलना है भूत काल और भविश्यत काल में इन उद्योगों में सैकडो कामगार काम करते हैं तो इसका भूत काल में क्या होगा इन उद्योगों में सैकडो कामगार काम करते थे और भविस्यत काल में इसको कैसे लिखेंगे इन उद्योगों में सैकडो कामगार काम करेंगे खान अमबर है भाप से मसीने चला कर बिजली पैदा की जाती है भूत काल में इसका वाक्य बनेगा भाप से मसीने चला कर बिजली पैदा की जाती थी भविस्यत काल में इसी वाक्य को हम लोग किस प्रकाल लिखेंगे भाप से मसीने चला कर बिजली पैदा की जाएगी गा नमबर है रेल गाड़ियां बिजली की ओरजा से ही चलती है भूत काल में इसका वाक्य होगा रेल गाड़ियां बिजली की ओरजा से ही चलती थी और भविस्यत काल में होगा रेल गड़ियां बिजली की उर्जा से ही चलेंगी घर नमबर है इस नगर में बिजली बनाने का कार खाना है इसको हम लोग भूत काल में लिखेंगे इस नगर में बिजली बनाने का कार खाना था और भविस्यत कल में लिखेंगे इस नगर में बिजली बनाने का कारखाना होगा क्या तुम विद्यालय और असुद सब्दों की रचना समझते हो विद्यालय में धा की रचना आधा दो या की रूप में है इसमें दो आधा है और या मिला है इसे विध्याले लिखना गलत है असुद्ध में दो और धो मिले है दो आधा है और धो पूरा है इसे असुद्ध लिखना गलत है देखे अब क्या यहाँ पे दिया हुआ है अशुद्ध यह अशुद्ध लिखा हुआ है में आधा दो और धो मिले है द आधा है और धा पूरा है इससे असुद्ध लिखना गलत है यह भी समझो अशुद्धी को यदि हम तोड़ कर लिखेंगे तो उसका रूप होगा अधान सुद्ध धन धम छोटेक मत्र धी इससे अशुद्ध लिखना गलत है आधे वर्ण कख ग आधी पर मात्रा लगाना गलत है अधान यह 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 से बने तीन तीन सब्द लिखो अर्धस बनेगा विद्यूत और द्योगिक और विद्याले और धस बनेगा युद्ध बुद्ध और शिद्ध आगे है राम रावण यहां दोनों सब्दों के बीच में यहां पर क्या है योजक चिन लगाया गया है जिसका अर्थ है और यहां देखे राम रावण यहां द योजक चिन रावन का अर्थ हुआ राम और रावन इस प्रकार विद्यूत फिर चिन लगा हुआ है योजक चिन फिर ग्रिह एक सब्द है यहाँ योजक चिन का अर्थ है का अता है इस पूरे सब्द का अर्थ है विद्यूत का ग्रिह नीचे लिखे सब्द युगमों के अर्थ लिखो पहला खेल खिलाडी तो यह क्या हो जाएगा खेल और खिलाडी खनमबर विद्यूत मंडल यह हो जाएगा विद्यूत का मंडल फिर सुबा साम सुबा और शाम हो जाएगा गुलाब जल गुलाब का जल पसु पक्छी पसु और पक्छी यहां क्या होगा पसु और पक्छी पश्रू और पक्षी फिर सुरक्षा कवच यह हो जाएगा सुरक्षा कवच प्रश्न पांच वाख्यों में एक एक सब्द असुद लिखा है इसे खोजो असुद करके वाख्य फिर शे लिखो कर नमबर इन खादानों से भारी मात्रा में कोईला निकाला जाता है खादानों के जगह क्या होगा खादानों होगा खादानों होगा खादानों होगा बांगो बांच मैं जल विद्यूत की तीन इकाईया हैं तो हम मैं के जगा क्या होगा मी होगा गव नमबर है कुर्बा हमारा तीर्थ स्थान है तो यह यहां पर क्या होगा ओद्योगिक होगा ओद्योगिक तीर्थ है होगा गव नमबर है पान से कई नालियों में पानी निकाला जाता है तो इसका उत्तर होगा पान से कई नालियों म बताईएगा कि इन तीनों का एंसर क्या होगा वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक सेर और सस्क्राइब किजीगा थैंक यू